मैं राम मंतिर प्रान प्रतिष्ठा की बात करती हूँ, इसको एक राजनेतिक रंग नहीं चड़ना चाहिए था, लेकिन हो गया है और जब इलेक्शन आ गए हैं तो फिर चाहे ओपोजिशन हो या बीजेपी हो एक दूसरे पर आरोप लगाते हैं तुम पापी, तुम पापी कॉंग्रेस कहती है कि इसका राजनीती करण बीजेपी ने किया, इसलिए वो पापी है, बीजेपी कहती है कि नियोता देने के बावजूद आप प्रान प्रतिष्ठा में आए नहीं, इसलिए आप पापी हैं, तो इसे आप कैसे देखते हैं? पहली बात हैं कि इसका राजनीती करण किस्त ने किया, और इसको आज की घटना हो समद है, जब हमारा जन्म भी नहीं हुआ था, हमारी पार्टी पैदा भी नहीं हुई थी, उस समय अदालत में ये मामला निप्टाए जा सकता था, समझता का समाधान हो सकता था, भारत पाजन के समय ये ताय कर सकता है, चल्व इतनी इतनी चीजे ऐसा कर लो, वो नहीं किया गया, क्यों? कि एक ऐसा हथियार हाथ में है, जो हथियार वोट बैंक, पोल्टिस्क के लिए मजबूती का एक दाउ है, इसको पकड़ के रखा गया, और बार बार उसको भढ़काया ग अधालत में अभी जज्जमेंट ना आए, वहां तक पोशिश की गई, ज्याइक पकड़िया से होना चाहिए, तो हमारा सभिदान हमें कहता है, और सरकार के तो जिब्बारी है, तो उसमें भी अडंगे डालना है, ये क्यों? क्योंकि उनके लिए ये राजनीतिक हथियार थ अब हुआ क्या, राम मंदिर बन गया, तो उनके हाथ से वो मुद्धा ही चला गया, अब वो किसे को डाना नहीं पा रहे है, राम मंदिर आ जाएगा, आ गया, कुछ नहीं हुआ, आग नहीं लगी कोई, दूसरा इनकी प्रकृति है, आप सोमनाथ मंदिर से लेकर के अब त नेगेटिविटी लेकर के ही देश में वो अपनी बात है, अब सोमनाथ मंदिर को क्या प्रग्रम था पर साधार प्रटेल थे, डॉक्टर राजेन रभाभू को जाना था, वहाँ तो न जंग संग था न भाइसप्धान आरेज था थे, न कोई लड़ाई थी, लेकिन नहीं मना कर दिये जाने हैं, जो भी है, अब ये और वो परमपरा आज भी चल रही है, कि प्रान प्रटेश्टा का निमंतरन मिले, और आप इसको ठुकरा दे, सच मुझ में तो आपको घर्म होना चाहिए, कि ये रामंदिर निर्मान करने वाले जो भी लोग हैं, जिन्नों ने सं आपको इन्वाइट करते हैं, और नए से वावार शुरू करना चाहते हैं, आप उसको भी उस पुराने मिलाद से ठुकरा दे, तब लगता है कि आपके लिए बोट बैंक एक बहुत बड़ी आपकी मजबूरी है, और उस वाट बैंक के चलते इस प्रकार की चीज़े होती और ये किसे को नीचा दिखाना और किसे का अत्मान करना ये अपना अधिकार मांते हैं, और तो मैं कभी कि कहता हूँ, ये तो नामदार है, हम तो कामदार है, अब मैं नौर्थी जाओं, बहां के लोग कोई कपड़े पहना दे, मैं पहनता हूँ, उसकी भी मज़ा कुड़ यानि हर चीज कि मैं तमिल लाव जाओं, लूँगी पहना हूँ, तो लको लगता है, देखो, ये ये कर रहा है, वो कर रहा है, मैं हरार हूँ जी, इतनी दफरा लोगतंतर में नहीं होती है, नहीं होनी चाहिए, तेकि हमारे लिए, मैं मानता हूँ, ये न राजनीत का प्रभू राम का समद्ध को मेरे कारकारमा नहीं हाया जी, हजारो साल से है, और दुनिया के अनिक देशों में है, जब ये राम मंदिर का निमंतरन देने के लिए, टसके लिए मुझे आये, उन्होंने फुकरा दिया, मैं सोचने लगा, इतना बड़ा मुझे दाई को दिया लोगों की, मेरी spiritual life से जुड़े हुए कुछ लोगों को मैंने पूछा, कि भही मैं इसको एक प्रधान मंद्र के रूप में इस कारकम को नहीं लेता हूं, एक राम भक्त के रूप में करना चाहता हूं, मुझे क्या करे, उसमें से मुझे सुझाव आया, सुझाव तो बहु तरगल के पानी पर रहता था, और ताइक या में रभुराम जहां जा गए थे, उसमें जहां भी मैं जाने का प्रयास का बहुआ था, और वहां में अपना, जब मैं, श्रंगम मंदिर में गया, दक्षिन भारत में, और कम रामायन का मैंने पाट किया वहां, तब मुझे वह आट सो साल पहले, जब कम रामायन के रचना हुई, तो पहला पाट इसी जगह में हुआ, और मैं देखा, आप सब के आख में आशू थे, यह जो मैंने अनुभूती किये, साउत में खास करके, यहां बैटे भी लोगों का अंदाज नहीं आए गाजी, कि क्या भक्ती है, क्य आश्था है, और कितनी पभीत्रता है उसमें, मेरा कारकम नोन नहीं था, मेरा काम के ऐसा व्यक्तिकत था, लेकिन जो जन सामार था, एक प्रकार से मुझे उनके भाव में अनुभू कर रहा था, तो मेरे लिए शायद मेरी स्पीरिचल जर्नी की एक बहुत बड़ा आश्पने एक ग्यारा दिन की गटना में देखता हूं, और रामंदी प्रान प्रतिष्टा को मैंने बहुत गंबीर लिया था, मैंने एक इवेंट के रुप में नहीं लिया था, परेलिए वो इवेंट नहीं था, वो एक स्पिरिचल मुवेंट आख के लिए, मैं माम्ता 500 साल का संगर, मुझे लिखता था, 140 करोर लोगों की सथा, सपने, और देश के गरीब गरीब लोगों ने, पाई पाई देकर के मंदिर बढाया है, यह मंदीर, तीन चीजे में देखता हूं, एक 500 साल का अभीरत, अखन, एक निष्ट संगर, लाखों लोकों का एक काम के लि दीदा, दूसरा, लंबी न्याइक प्रक्रिए, इतने सालों की न्याइक प्रक्रिए, और न्याइक प्रक्रिए के हर तराजयु से तूल करके निकला हुआ, कसुर की हुआ हुआ, तूसरा, टेकनलोजी का उपयोग, एसाई के द्वारा उसकी खुदाई सबूत ये एक बहुत बड़ा और चोथा हिंदुस्तान के कोटी कोटी लोगों ने एक एक दो दो पाज़ पाज़ रुप्या जो भी दे सकते हैं दे करके ये मंदिर बनाया है ये मंदिर सरकारी खेजाने से नहीं बढाया है ये ऐसे पहलू है कि जो भारत के स्वाभिमान को भारत के सामर्थ को भारत के सपनों को भारत के संकल्प को और भारत के आने वाले पीडी को बहुत बड़ी प्रेना देए